Hello guys, welcome to my channel. और आज हम बहुत बढ़िया सा ड्राइंग करने जा रहे हैं। इसका नेक्स्ट स्टेप हम आज स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें हम सबसे पहले हम बालों से स्टार्ट करेंगे और बालों के लिए मैं यूज़ कर रहा हूँ सॉफ्ट charcoal pencil, जो कि मुझे लगता है कि बढ़िया पेंसिल है हेयर ड्राइंग करने के लिए। हेयर ड्राइंग करने के लिए हमें एक चीज़ ध्यान में रखना होता है कि हमें जो भी पेंसिल है उसकी टिप बिल्कुल शार्प रखो और स्लो स्लो वर्क करो, मतलब धीरे धीरे काम करो। ऐसा नहीं कि बहुत जल्दी हम करने लग जाते हैं, बहुत जल्दी में हमारा काम ख़राब हो सकता है और रियलिस्टिकनेस नहीं आएगी उसमें। तो कोशिश करें कि टिप शार्प रखें और उससे शेडिंग करें और लेयर टू लेयर करें। पहले हल्की शेडिंग करें, फिर उसके बाद ब्लेंड करने के बाद नेक्स्ट शेडिंग करें, नेक्स्ट नेक्स्ट लेयर दें। इसी प्रकार हम आराम आराम से लाइन टू लाइन कर करके ब्रशिंग करेंगे। उसके बाद हम ब्लेंड करेंगे ब्रश से। मैं बेसिकली ब्रश यूज़ करता हूँ क्योंकि मेरे को ज़्यादा अच्छा इसका स्मूथ लगता है। हम ब्लेंडिंग स्टम्प से इतना अच्छा नहीं हो पाता है, इसलिए मैं ब्रश यूज़ करता हूँ चारकोल के लिए स्पेशली। सॉफ्ट charcoal pencil है ये और ये अच्छे से ब्लेंड भी हो जाती है। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि ये यूज़ करें जहाँ आप यूज़ करते हो तो। साथ ही बहुत सारे आ, मेरे दोस्त हैं जो कि मतलब ग्रेफाइट का यूज़ करते हैं बालों को बनाने के लिए। तो मेरा कहना होगा कि अभी बंद कर दो उसे, क्योंकि उस पर शाइन बहुत ज़्यादा आता है। बनने के बाद एक तरफ से वो सही दिखता है, realistic दिखता है, दूसरी तरफ से वो बहुत ज़्यादा चमकता है और उसमें कुछ नहीं दिख पाता है। तो कोशिश करें कि charcoal pencil यूज़ करें जिसमें ग्रेफाइट हो ज़्यादा, शाइन ना हो। तो अभी मैं 0.5 पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ, मैकेनिकल पेंसिल, और इसे मैं छोटी छोटी डिटेलिंग्स दे रहा हूँ। इसी प्रकार आपको भी डिटेलिंग्स देनी होगी जब आप बनाएंगे। इसे बनाते हुए ध्यान ये रखना चाहिए कि हम बेवजह किसी भी जगह पे स्ट्रोक्स ना लगाएं। जहाँ आप ये करते हो तो धीरे धीरे उसमें जो रियलिस्टिकनेस होती है वो धीरे धीरे गायब होने लग जाती है। इसलिए कोशिश करें जहाँ पे स्ट्रोक्स हैं वहीं पे लगाएं। जहाँ आपके पास रेफरेंस फ़ोटो है बहुत बढ़िया, जहाँ आपके पास मोबाइल है तो तो भी बढ़िया है, आप उसे जूम करके बना सकते हो। चारकोल का मैंने बेसिकली यहाँ पे बहुत ज़्यादा यूज़ किया है क्योंकि यहाँ पे थोड़ा डार्कनेस मेरे को ज़्यादा चाहिए था और मेरे को शाइन, मैं नहीं चाहता था कि मेरा ड्राइंग शाइन करे, इसलिए मैंने उस वजह से भी चारकोल का यूज़ किया है। यहाँ पे मैंने सॉफ्ट चारकोल और हार्ड चारकोल दोनों का यूज़ किया है।
जब आप दुकान पे जाएंगे तो वो बेसिकली तीन तरह के चारकोल दिखाएगा, जिसमें से ये ब्लू वाला शॉर्ट चारकोल होता है और रेड वाला और एक और ग्रीन कलर का होता है शायद से, वो होता है हार्ड। तो इसका मैंने यूज़ किया है। शेडिंग को हमें 45 डिग्री के एंगल में हम करना होता है, क्योंकि इस एंगल में थोड़ा आ, हमारा हाथ कुछ इस प्रकार का बना है जो कि इस एंगल में हमें स्ट्रोक्स लगाने में आ, आसानी होती है और सभी डायरेक्शन से हम इस स्ट्रोक्स को लगा सकते हैं। तो मैं कहना चाहूँगा कि इसको जब प्रैक्टिस करना है तो 45 डिग्री के एंगल में करना, ताकि आपको बेनिफिट दे। हम यहाँ पे बीएड बना रहे हैं और हम इस पूरे अभी वीडियो में हेयर ड्राइंग और बियर्ड ड्राइंग ही करेंगे और इसका एक और नया Part आएगा जिसमें हम इसकी फुल ड्राइंग कंप्लीट कर देंगे। तो let's see कैसा बनता है। और बियर्ड ड्राइंग करने के लिए हमें सेम उसी प्रोसीजर का यूज़ करना है। हमें charcoal pencil यूज़ करनी है। यहाँ पे आप मैकेनिकल पेंसिल भी यूज़ कर सकते हो थोड़ा थोड़ा। charcoal pencil को हम थोड़ा आ, हल्का यूज़ करेंगे फर्स्ट लेयर में, फिर उसके बाद डेप्थनेस देंगे। यहाँ पे आप चारकोल पाउडर का भी यूज़ कर सकते हो ताकि इसमें डेप्थनेस ज़्यादा आ सके। अब भी हम करेंगे भी, तो let's see कैसा रहता है। आप वीडियो को पूरा वॉच करें, आपको समझ में आएगा कि किस प्रकार आप realistic Drawing कर सकते हो। और यहाँ पे मैंने 45 डिग्री के एंगल में मैंने हल्के से स्ट्रोक्स लगाए हैं जो कि ब्लेंड करने के बाद स्मूथ हो जाएंगे, दिखेंगे नहीं। तो हम यहाँ पे हल्के हाथ से 45 डिग्री के एंगल में भी शेडिंग कर सकते हैं। उसके बाद हम जब इरेज करेंगे तो वो इरेज भी अच्छे से होगा। इसलिए हमें इस बात का बहुत ध्यान रखना है कि हम जो भी शेडिंग करें वो स्मूथ हो और हल्के हाथों से किया गया हो। यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने ब्लेंड किया है तो ब्लेंड हो गया अच्छे से। यहाँ पे मैं आ, उसी में जो डस्ट लगा हुआ है उसी से मैं गा नेक भी शेड कर रहा हूँ, साथ में थोड़ा सा और बियर्ड जो कि आगे की तरफ निकला हुआ है उसे भी शेड कर रहा हूँ। charcoal pencil को हमें फ़ोटो में देखना होता है कि सबसे ज़्यादा डार्क एरिया कौन सा है। जो सबसे ज़्यादा डार्क एरिया है वो एरिया है charcoal pencil का, वहाँ पे आप यूज़ करें charcoal pencil ताकि वो डेप्थनेस आ सके। और हार्ड, ये देखो मैं हार्ड पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ और इससे हल्की डेप्थनेस आ रही है जो कि मुझे नेक में चाहिए थी। नेक का एरिया मेरे को थोड़ा सा वाइट रखना है अभी, क्योंकि अभी मैंने फुल ड्राइंग नहीं करनी है।
इसमें लाइंस का बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जब भी आप लाइंस बनाएं तो थोड़ा आराम से, मतलब कहीं पे भी आपको सब्र लूज़ नहीं करना है, पेशेंस लूज़ नहीं करना है। तो हमें कंटिन्यूसली जब आपको लगे कि मैं थक चुका हूँ तो आप उसे छोड़ दें, बाद में करें, उससे आपको फ़ायदा होगा। छोटी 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 डिटेलिंग्स जिसमें हल्के आपको बाल दिखते होंगे कहीं पे कि ये कई बार होता है कि जहाँ पे हल्के बहुत पतले बाल होते हैं वहाँ पे हम डार्क पेंसिल का यूज़ कर देते हैं, तो वहाँ पे वो गलती कर देते हैं हम, जो कि थोड़ा सा रियलिस्टिकनेस नहीं आ पाती इसमें। थोड़ा सा उस पेंसिल जो बाल है हल्का से निकला हुआ उसको हल्की पेंसिल से और पतला बनाएं ताकि वो realistic दिख सके। यहाँ पे मैं 0.3 मैकेनिकल पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ और मैं डिटेलिंग्स दे रहा हूँ इसमें थोड़ी थोड़ी। और यहाँ पे मैंने नीडेड इरेजर का यूज़ करना स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पे मैं हाइलाइट्स दे रहा हूँ और मैंने बियर्ड में भी हाइलाइट्स दिए हैं टोमो मोनो इरेजर से ही। और जब भी आप टोमो मोनो इरेजर यूज़ करें बियर्ड के लिए तो उसको उस, उसके पहले हल्का सा कट लगा लें टोमो मोनो इरेजर में, और फिर उस कट से फिर अच्छी अच्छी लाइनें निकालें। जब उसके बाद 0.3 या 0.5 पेंसिल मैकेनिकल पेंसिल का यूज़ करें और उन लाइंस को थोड़ा सा और अच्छे से हल्का डिटेल से निकालें ताकि वो अच्छे से दिखे। जहाँ टोमो मोनो इरेजर से ज़्यादा अच्छे से इरेज नहीं हुआ है तो आप इलेक्ट्रिक इरेजर का भी यूज़ कर सकते हो, जो कि थोड़ा और प्रेशर लगाकर आप वाइटनेस ऑप्ट कर सकते हो। तो ये देख सकते हो आप, मैं 0.3 पेंसिल का यूज़ कर रहा हूँ और ये बहुत अच्छे से हो भी रहा है। तो 0.3 पेंसिल में बहुत सारे लेट्स भी आते हैं, 0.6, 0.8 और 0.5 में भी बहुत सारे लेट्स आते हैं, जो कि 0.6, 0.4, 0.8, 0.10 इस प्रकार होते हैं। तो आप वो भी लगा के कर सकते हो, अदरवाइज़ आप नॉर्मल पेंसिल यूज़ कर सकते हो कैमलिन की और any one. I hope so guys आपको ये वीडियो पसंद आई हो। जहाँ आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन ज़रूर दबाना, क्योंकि इसका नेक्स्ट पार्ट जल्दी आने वाला है। So thank you for watching this video और मिलते हैं फिर से। Thank you so much for watching this video.